हमने सबसे पहले हमने प्रोविजन फोर डाउट फूट नमरिंग पर मत जाहिएगा नमरिंग आगे पीछे हो सकता है क्योंकि मैंने यह पहले ही स्लाइड बना लिया है आज मैं लगबग लगबग अज़स्मेंट खतम कर दूं पहले हमने बेडेट्स कर लिया था बेडेट्स में क्या था अगर ट्रायल बैलेंस में गीवन है तो प्रोफिजन फोर डाउट फूल डेट्स तो अगर ट्रायल में गीवन हो तो गलत नहीं रहा हूं यह credit में ही जाएगा लेकिन adjustment में हो तो profit and loss के debit और debtor से minus हो जाएगा ठीक है अब concept यह आता है कि दोनों mix होके आए लेकिन हम पहले उससे पहले समझ लेते हैं फिर जो मैंने चार्ट बना रखा वो easily समझ में आ जाएगा ठीक है और यह चार्ट मैं इसलिए बना रहा ह है ठीक है अबना हमारा तीन चीज़े हैं देखो debtor कहीं बारना question में प्रोविजन फॉर पेड़ डेट्स और सिर्फ बेड़ डेट्स और discount on debtor discount on debtor यह तीन बाटे ना इखटे ही आ जाती है लेकिन हम पहले इन तीनों को समझ लेते हैं कि यह है क्या पंगा आप सभी ने अभी से पहले बहुत बार सुना होगा bet debts होते हैं और एक provision for bet debts होते है दोनों में फार्ग क्या होते है ठीक है लेट्स स्मझते हैं कि στο एक लाख रुपे का इसका मतलब क्या है हमने उदहार माल बेच्छा हुआ है कि तने रुपे आएक लाख रुपे का किसी सामनेवाले वक्ति को मान लेते हैं let's श्रेट में पर्संट नहीं है यह कि यह तो बहुत सारे डेटर है कि माल लेते हैं इसको मैंने बेचा हुआ है बीस हजार में इसको बेचा हुआ है मैंने प्रशाठ हजार कि या फिर अमाउंट होड़ा सा चेंज कर देते हैं सतर हजार और इसको बेचा हुआ है 10,000 कुछ इस तरीके सा जब मैंने बेचा ना तो हमारा डेटर पता है कितने का बना ये एक लाग का बना ठीक है अब हमें हो सकता है में भी पॉसिबल है कि तीन सिचुएशन है सबसे पहले बैट्ट का मतलब क्या होता है दो वर पैसा डूबना मतलब जब हम बोल देते हैं वेडिट्स हो गया तो इसका मतलब है कि अब यह पैसे आपको जीवन में नहीं मिलेंगे तो यह पैसे आप अपको लाइफ में कभी भी नहीय मिलने वाला पहली बात आप ध्यान रखना क्या मैंने कहा अगर आप बोलते हो के मेरा बेड़ेट्स हो गया तो इसका मतलब क्या है कि ये पैसे आपको लाइफ में कभी भी नहीं मिलेगा हो गए डूब गए इसके बाद होता है हमारा एक आपने नाम सुना हो प्रोविजन ओन डेटर अब प्रोविजन फॉर डेटर को बहुत तरीके सा जानते हैं प्रोविजन फॉर डेटर भी बोलते हैं और रिजर्फ फॉर डेटर भी बोल देते हैं ठीक है ना दोनों का मतलब एक ही है provision for doubtful dates का मतलब है कि आपको doubt है कि शायद पैसा डूब सकता है पैसा जो है न जो हमारा है डूब सकता है यानि यहां पे आपकी शियोटी है 100% और जो provision for doubtful dates का मतलब है कि शायद डूब जाए क्योंकि हमारे accounts का एक law है एक principle है प्रोडेंस principle यह conservative वो क्या कहता है हमारा कि future में अगर आपको अंदाजा भी हो रहा है कि महसूस हो रहा है कि हमारे future में नुकसान हो सकता है अगर लग रहा है तो आप future में मत उसको लिखिए उसको कब लिख लीजे आज ही record करिए लेकिन अगर लगता है कि आपको future में फाइदा होने वाला है तो जब होगा तब करना यह rule है तो अगर मान लेते हैं for example हमने बहुत सारे लोगों को समान पेचा मैं student का example ले लेता हूँ मैंने मान लेते हैं 100 बच्चे बैच में हैं और मुझे लगता है कि इसमें से कुछ बच्चे मेरी fees नहीं देगे मेरा यह क्या है यह अंधाज़ा है 100% surety नहीं है कि कुछ बच्चे फीज ऐसा नहीं है कि देगे नहीं यह क्या है मेरा स्रिफ और सिर्फ अंदाजा है एक अजम्शन है कि भाई यह कुछ बच्चे फीस नहीं देंगे अब कुछ का कोई definition नहीं है तो accounts के rules क्या बोलते हैं कि कुछ मत बोलिए आप certain percentage अपना determine कर लिजे 2%, 4%, 5% तो अगर मैं बोलता हूँ कि मेरा अंदाजा है कि इतने पैसे डूब सकते हैं ठीक है और यहां पर अगर मैं आपको बताओं कि जो हमारे last वाले debtor है ना मैं नाम भी बता देता हूँ इनका A और यह B और यह C मैं simple सी बात करता हूँ कि जो last वाले debtor है ना suppose करो suppose करो जो last वाले debtor है यह वाले debtor यह debtor जो है ना last वाला इसकी बात कर रहे है ठीक है इस debtor की death हो गई C की death हो गई और यह भी मान लो कि C का कोई family member भी नहीं है अकेला था इसकी death हो गई अब बताएए आपके 10,000 रुपए recover होंगे या नहीं होंगे यानि 0% chances है कि आपके पैसे मिल जाए वापसी है कि नहीं तो इस situation में बोलूगा यह तो मेरा पैसा डूब गया यानि क्या हो गया यह यह हो गया हमारा bad debts ठीक है पहले समझीएगा bad debts किसको बोला मैंने अब मेरे पास दो बचे है अब इन दोनों में से भी मुझे doubt है कि हो सक होता है कि भी मेरे पैसे ना दे ऐसा नहीं है कि इसकी death हो जाएगी मुझे यह doubt है कि कई बार customer क्या होता है कि लास्ट में ना हां ना हां करते-करते होता ही है आज तक कोई सा ऐसा बिजनस नहीं बना जो a cruel concept follow करता हो और उसका bad debts ना हुआ होता जरूर है चाहे रुपय का हो लेकिन डूपता जरूर है पैसा ऐसा कोई business नहीं बना चाहे school हो college हो दुकानदारी हो हर किसी में अब मुझे इन दोनों पर doubt है इन दोनों के ओपर क्या doubt है कि यह सायद मेरे कुछ पैसे नहीं देगा और मेरे मन में चल रहा है कि suppose करो 10% मेरे पैसे सायद और डूब जाए त अब मेरे पास डेटर कितने थे तीन टोटल कितने का था एक लाग रुपए का अगर मैं बूलू के मेरे एक लाग पर मुझे लगता है कि मेरे 10% डूब सकते हैं तो यह गलत होगा क्यों गलत होगा क्योंकि जो चीजे आपको confirm है उस पर क्यों doubt कर रहे हो यह वाला point तो आप आपको confirm ही केस से पैसे नहीं मिलेगा अगर एक लाग पर मैं प्रोविजन का मतलब होता है कि आप अभी से माल ले तो मुझे किसके 90,000 पर 10% हिसाब लगाना चाहिए that is 9,000 रुपए मेरे और पैसे शायद डूब जाए हो सकता है कि यह 8,000 ही डूब है और हो सकता है कि यह 11, 9,000 भी हो सकता है और हो सकता है एक्जेक्ट 9,000 भी हो लेकिन हमारा अंदाजा कितना है डूब जाएगा 9,000 ठीक है ना तो अब सबसे पहले चैलेंज चैलेंज आ गया हमारे मेरा कुशन है आपसे क्या एक और्गनाइजेशन में बेड़ेट्स और प्रोविजन फॉर बेड बेडर्ट नहीं डूबेंगे तो अगर मैं इसमें से माइनस करने की बात करूं बदेट्स होगा तब नहीं मेरा debator कम होगा और प्रोविजन होगा तब मेरा debator कम हो जाएगा लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा अगर इक परपस से कम कर देते हैं क्योंकि प्रोविजन अगर करा है मैंने और मुझे अंदा जाए कि मेरे 9000 डूब जाएंगे तो इसका मतलब यह थोड़ी मेरे डेटर 9000 से घट जाएगा वो तो मिल भी सकता है लेकिन अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के लिए हममाल लेते हैं कि हमारे क्या होगा कम हो जाएगा ठीक है तो अब मुझे सबसे पहला मेरे पास challenge क्या है मैं इसमें से बेट कर दूं या फिर मैं पहले provision माइनस करूँ अगर मैं पहले प्रोविजन करता हूँ तो इसका 10% तो 10,000 हो जाएगा जो कि क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तो पहले मुझे क्या माइनस करना चाहिए पहले हमें number one पे माइनस करना चाहिए bad debts और जो हमें दे रखा था that is 10,000 अब हमारा जो बचा 90,000 अब इस 90,000 पे आपको फैसला लेना है तो अब क्या माइनस करोगे प्रोविजन फोर डाउटफुल डेट्स that is 10% लिया तो 9,000 अब जो 81,000 है आपके मन में आपको एक उमीद है कि 81,000 रुपिस मेरे अब मिल जाएंगे अगर मैं आप डिस्काउंट की बात करूँ आप से के भई डिस्काउंट डेटर को देना है तो आप उन्ही डेटर को डिस्काउंट देना पसंद करोगे जो आपके अच्छे डेटर है अब इसको डिस्काउंट दे कि क्या कर लोगे जो मर चुका है उसको discount दोगे किया नहीं दोगे कोई फाइदा ही नहीं है उसको discount दो तो पहले ही चला गया सारा लेके वो तो पूरे discount बें चला गया तो हम इसके बाद finally सबसे last में क्या minus करते है provision for doubtful provision for discount माल लेते हैं let's assume के 5% तो इसके उपर 5% लगाएंगे that is 4500 तो पहले sequencing देखो debtor में से सबसे पहले minus होता है bet debts फिर number 2 पे minus होता है pfd number 3 पे होता है minus हमेशा discount adjustment चाहे ऐसा भी हो ना कि पहले आपको adjustment में provision दे रखाओ फिर discount दे रखाओ फिर bet debts दे रखाओ उससे फरक नहीं बढ़ता आपका sequence यही होना चाहिए biological समझ मैं अब एक question raise होता है कि सर आपने provision for doubtful debts ना credit में भी लिखवाय था ठीक है थोड़ा सा उसके उपर भी पता दीजिए पहले यहां पर को systematic पता चला पहले क्या minus करना है अब आपने यहां पर अंदाजा लगाया और मान लेते हैं मैं यहां पर एक आपको trading account बना देता हूँ और यह कब पता चलेगा actual bad debts साल बंदू खतम होने के बाद पता चलेगा क्योंकि आप तो प्रोविजन करते हो 31 मार्च को और 31 मार्च को मान लेते हैं कि मैंने दोनों पर प्रोविजनिंग लगा रखी है 31 मार्च को लगा कि मेरे भाई 9000 डूब जाएंगे लेकिन फिर जैसे मई आया तो मई में इन्होंने तो पैसे दे दिये है ठीक है अब जब इसने मई में पैसे दे दिये तो अगले साल पैसे मिले ना अगले साल आ चुका हूं तो अगर मैं ध्यान से पिछले प्रॉफिट और लॉस को देखूं तो बोलूगा यार पिछली बार तो हमने गलत दिखा दिया कि इससे पैसे नहीं मिलेंगे यही हुआ ना लेकिन एक्चुल में पैसे मिल गए तो यानि पिछली बार हमन इसको ठीक करने के लिए माल लेते हैं कि 8000 हीस में से दूबे फिर भी तो एक हजार आपने ज्यादा दिखा रखें इसको ठीक करने के लिए जिस साल में है उस साल अपनी अगर हम इंकम को बढ़ा दें उतने से जितना पिछली साल हमने ज्यादा खर्चा किया था तो वह ची कि माइन में खयालात यह भी आ सकते सर ऐसे इंकम टेक्स वगरा भरते हैं तो दिक्कत होगी क्या इंकम टेक्स के लिए अलग से पीएंडल बनता है यह वाला पीएंडल हमारा नहीं चलता उसका बिल्कुल अलग ही पीएंडल चलता है तो जब हम इंकम टेक्स पढ़ेंगा करनाnothing है कि मैंतम लाएंगा मैंने जब प्रोविजन ट्राइल में होता है न तो त्राइल साल का मतलब होता है यह पिछले साल का क्रेडिट महीं मिलेगा आपको इसका मतलब है फिछले साल क्सरी को अब जब दोनों टों क्या करना तो पहले यहां तक आपको clarity किसका क्या होना चाहिए अब adjustment मैंने दोनों का बना रखा है in fact जिससे कि आपको दिक्कत नहीं होगी और मैं उससे पहले न मैंने questions भी लिखा हुआ है in fact एक आपके सामने question है और मैं question मैंने कर दिया चलो मैं इसको मिटा देता हूं question को है और हो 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 है चलिए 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 आंसर मैंने मिटा दिया आपके लिए fresh question है अब इस question में आप देखेंगे आपको खुद ही लगेगा देखो मैंने कितने सारे डेटर लिख दिया है जिससे कि आपको थोड़ा confusion होगा और मेरा आपको पर्पस ही है कि आपको confuse किया जाएं ताकि clarity हो जाएं आपको डेटर दे रखाए आपको बैड़ेट दे रखाएं आपको प्रोविजन फॉर डिस्काउंट भी रखाएं नीचे अट्जस्मेंट में बैड़ेट से और उपर भी बैड़ेट से नीचे भी इसका ट्रीटमेंट क्या है इसका ट्रीटमेंट क्या है ट्राइल बैलेंश के हिसाब से सोचना होगा तो हम अजिस्मेंट बात में करेंगे पहले त्राइल बैलेंस वाले को देखते हैं तो ट्राइल बैलेंस वाले के हिसाब से देखा जाए तो डेट रुपए का हो गया पाँच हजार और अगर ट्रायल बैलेंस में प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हो तो यहां भी द एक लोग भूल जाओ तो credit है तो credit ही होगा लेकिन पीडल में पाई PFD यादार है तो 6000 और trial balance में provision for discount हो तो ये भी credit होगा same asset treatment है हाला कि trial balance में अक्सर होता नहीं है मैंने maximum से maximum इससे बाहर कुछ नहीं हो सकता तो हमने trial balance को खाली कर लिया यहां तक सभी बच्चों को clear है जितने बच्चे live है उन सभी को भी clear है ठीक है यहां तक सभी को clear है न क्या क्या अब हम adjustment को adjustment की तरह सोचेंगे adjustment 3 है पहले provision for debt फिर bad debts free है तो आपको number के हिसाब से चलना होगा या फिर जो sequence हमने concept wise देखा है वो चलेंगे जो sequence है पहला sequence किसका आता है bad debts का फिर किसका आता है provision का last में discount होता है तो इसलिए मैंने जान बूच के जब example मैं लिख रहा था है यहां तो जान बूच के मैंने पहले provision दिया है ताक कि आपको clear होके पहले है तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम 10% पहले minus कर देंगे पहले क्या minus करेंगे यहां से हम bad debts minus करेंगे तो हम minus कर देते हैं यह देखो bad debts और bad debts कितना है? 5000 रुपे अब हर adjustment की double entry अगर adjustment में bad debts हो तो मैंने बताया था दो जगे जाएगा कहां कहां जाएगा एक तो less from debtor और दूसरा P&L के debit में लेकिन सर P&L के debit में तो एक और bad debts है तो अब यह वाला जो bad debts है इसको हम नाम देंगा further bad debts further का मतलब क्या होता है? और उसके बाद और हो गया वई further और भी ज़्यादा हो गया तो further bad debts कितने होगे further bad debts 5,000 रोपे अब क्या number 2 में माइनस होगा प्रोविजन तो पहले इसमें से माइनस कर लेते हैं और 95 में से माइनस कर लेते हैं PFD मैं थोड़ा short form यूज़ कर रहा हूँ समझाने के लिए और PFD हमारा 10% ता अब आप चेक करिए मैंने adjustment में हो तो क्या बताया था ये तो current year का है तो current year का तो आपको नुकसान सोचना है इसको तो debit जाएगा तो PNL के debit में लिखिए PFD that is 95 100 अब इसमें से अगर मैं माइनस कर दूँ तो 10,85,500 अब finally हमने discount कितना कर रखा है 5% तो अगर discount हो इसको आहला कि मैंने लिख दिया है अभी पता चल जाएगा आपको discount 5% इसका 5% अगर हम निकालते हैं तो 8,55,000 5% 4,275 है ठीक है और finally minus करके 8,1 और मैं बार-बार बोलता हूँ आपके ने calculator allowed है ठीक है ध्यान देजिएगा तो अब यहां पे आपका यह कहां जाएगा सर खर्चाईए तो provision for discount TIS कर रहा हूँ डिसकाउट में ठीक है 8,1,2,2,5 समझे ठीक है तो यह हमारा है पूरा का पूरा जो treatment आपने देखा है इसी treatment को एक में systematic तरीके से मैंने लिख दिया है जो कि आपको समझ में आ जाएगा systematic तरीके से क्या लिख है आप देखिए सामने आपके है कि जब सर आपको provision for doubtful dates bed dates और discount तीनों चीज़े गीवन हो तो हम क्या करते हैं अगर trial balance में गीवन है तीनों चीज़े तो bed dates P&L के debit में provision P&L के credit में और discount P&L के credit में वही किया था हमने और जब adjustment में हो तो सबसे पहले debtor लिखेंगे debtor में से minus करेंगे bed dates फिर जो बचेगा फिर minus करेंगे PFT फिर जो बचेगा फिर minus करेंगे discount और ये सारे amount जितने भी minus हो रहे हैं ये P&L के कहा चला जाएगा debit में क्लियर होगे आपको कॉंसर्ट बेट डेट्स प्रोविजन फूद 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 डेट्स का हमने एक example भी देख लिया और concept भी सीख लिया ठेक है यहां तक क्लियर है